हेलो दोस्तों, welcome and welcome back to my channel. I hope you are doing good and very positive. दोस्तों, आज मैं आपके साथ स्किन की कैसी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके इस्तेमाल करने से ना सिर्फ आपके चेहरे से झाइयाँ, दाग धब्बे दूर होंगे, बल्कि आपके चेहरे में collagen बूस्टअप होगा, जिससे कि चेहरे की जो झुर्रियाँ हैं, लूज स्किन है, वो भी टाइट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा आपकी स्किन ग्लो करेगी, साफ़ सुथरी हो जाएगी, टैनिंग भी दूर होगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक बोल लेना है और उसमें एक चम्मच दही ऐड करना है। इसके साथ आपको यहाँ पे आधा छोटा चम्मच ऐड करना है एलोवेरा जेल और साथ ही एक चुटकी के बराबर आपको यहाँ पे हल्दी यूज़ करनी है। मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वाइल्ड टर्मरिक। आपके पास कस्तूरी हल्दी है, वाइल्ड है, उसे यूज़ करें। अगर नहीं है तो कच्ची हल्दी अगर फ्रेश रखी है तो उसको आप आधा चम्मच ले सकते हैं। वो भी नहीं है तो आप यहाँ पे किचन वाली हल्दी एक चुटकी से भी कम आपको यूज़ करना है। तो ये कई सारे मैंने आपको ऑप्शन दे दिए हल्दी इस्तेमाल करने के। देखिए, ठंड का मौसम है और हल्दी आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगी, तो आप इसे ले करके स्टोर भी कर सकते हैं। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, दही हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करती है, साथ ही एलोवेरा आपकी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ करती है। दही और हल्दी दोनों में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कि आपके स्किन के दाग धब्बों को भी दूर करते हैं, टैन को रिमूव करते हैं, झाइयों को दूर करते हैं, किसी भी तरीके के पिंपल एक्ने के मार्क्स हैं उसको भी दूर करते हैं और साथ ही आपकी स्किन में कसावट लेकर के आते हैं। स्किन आपकी लूज़ नहीं होती है। अगर आप इसका लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपकी स्किन जो लूज़ हो चुकी है ये वापस से टाइट होना शुरू होगी, क्योंकि ये दोनों ही आपके स्किन में collagen को भी बूस्ट करते हैं। इनमें ग्लाइकोलिक एसिड होता है और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छे बेहतर तरीके से काम करती हैं। वहीं एलोवेरा की बात करें तो लंबे समय तक आपकी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ करती है और स्किन टाइटनिंग में भी हेल्प करती है। टैन से जो टैन हो जाती है स्किन में, सॉरी स्किन में जो आपकी टैनिंग की समस्या होती है उसको ये रिमूव कर देती है, यानी कि यूवी रेज से आपको प्रोटेक्ट भी करती है। तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं इन तीनों ही चीज़ के, बहुत ज़्यादा गुण हैं आपके स्किन में देने वाले इनके अंदर। आपको इसे लगाना कैसे, आपको इसे डेली अप्लाई करना है सुबह नहाने से पहले और रात में सोने से पहले। इसको लगाने के बाद आपको किसी भी तरीके का मॉइस्चर या फिर क्रीम भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि ये इतना ज़्यादा सॉफ्ट आपकी स्किन को कर देगा पहली बार में कि आपको कुछ भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, आपको अपने फेस पे इसे अप्लाई करना है। मैं यहाँ पे आपको अपने हाथों में इसे अप्लाई करके दिखा रही हूँ दोस्तों। अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेंगे, क्लीन कर लेंगे, फिर आपको इसे अपने चेहरे पे दो से तीन मिनट तक मसाज करना है। मसाज करने के बाद आपको इसे ऐसे ही एज it is छोड़ देना है और उसके दो से तीन मिनट बाद अपने चेहरे को वॉश कर लेना है नॉर्मल पानी से। तो मैंने यहाँ पे इसे अप्लाई कर लिया दोस्तों, अब इसे वॉश करके आती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे इसे वॉश कर लिया है, स्किन कितनी साफ़ लग रही है, टाइट लग रही है, बहुत ज़्यादा मतलब पहले से काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो गई है मेरी स्किन यहाँ पे। तो बिल्कुल फेस में भी ये वही इसी तरीके से काम करती है। सो, आपको इसे डेली ही बनाना है और दो टाइम इस्तेमाल करना है। I hope दोस्तों आज की छोटी सी रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ रेमेडी को लाइक कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर कीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं एक अनदर न्यू रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।